हेलो, नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे चैनल ग्यान महिमा में दोस्तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा देखने वाद अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो के सुरू में देख लिएए दोस्तो जैसे आखी हमारे पास बता दूँ दो वाट्सअब है वाट्सअब बाट्सअब और दोस्तो आपको बताने वाला हूँ कि कितनी भी पुरानी वाट्सअब की चैटिंग हो वो कैसे delete हो जाएगा और delete for everyone का option कैसे आएगा जैसा कि यह message देख सकते हैं हाई का 9 March को आया हुआ है मेरे पहले वाट्सप से तो मैं पहले वाट्सप से इसको देखता हूँ delete करने का तो जैसा आप देख सकते हैं हाई लिखा हुए 9 March का message है आज date का भी आगया चुके है तो इसको हम delete करने की कोशिश करते हैं देखे delete होता है कि नहीं जैसा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे delete for me का ही option आ रहा है delete for everyone का option नहीं आ रहा है तो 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 लिए आपके confirmation के लिए भी आपको दिखा देए यह जैसा देख सकते हैं हाई का message 9 March का है और आज की टारीक क्या है मैं आपको mobile में दिखाता हूँ उपर की date देख सकते हैं आप March 11 लिखा हुआ है तो ऐसा आप कितना भी पुराना message हो तो सबसे परली चले बताते हैं आपको क्या करना है WhatsApp जिस WhatsApp का message आपको everyone delete करना है उसके information में जाएंगे information setting में जाने के बाद आपको force stop करना है और कुछ भी नहीं करना है इससे आपका कोई भी data जाने वाला सेम जैसा है वैसा ही रहने वाला है तो आपको tension लेनी के जरूवत नहीं force stop करने के बाद आपको अपना internet बंद करना है और internet बंद करने के बाद आपको अपने mobile के date and time setting में जाना है जिसको automatic time को बंद करके जो network से चलता है manually time set करना है आपको time ऐसा set करना है जो message के आसपास का time हो time or date दोनों ही तो मैं 9 March का time set करता हूं और time में उसके आसपास का set कर देता हूं और फिर उसके बाद message delete करने की कोशिश करेंगे देखेंगे delete for everyone का option आता है की नहीं इतना सब होने बाद अपना WhatsApp open करेंगे WhatsApp open करने के बाद जिस message को हमने send किया हुआ था 9 March को अभी उसको delete करने का try गाएंगे देख सकते हैं यहाँ पर today लिख कर आ रहा है हमने date change किया तो अभी यह today लिख कर आने लगा अब यह जैसा कि हम देख सकते हैं today लिख दिया है तो सारा नॉर्मल कर सकते हैं ने चालू करने के बाद यहां से अपने अपनी डिलिट हो जाएगा जाएगा तो